Okay, once again, welcome back to your English class. Let's learn English with KUSHAL RANA. तो स्टूडेंट्स, मैं दोबारा से आपके साथ अब क्लास टू के इंग्लिश की बुक को लेकर मैं आपके सामने हाजिर हूँ। क्लास टू में हमारा जो फर्स्ट चैप्टर है लेट्स स्पीक, आओ बोलें। तो ये बोलने की जो प्रैक्टिस है उसको लेकर हमारा फर्स्ट चैप्टर है, जिसमें आप देखेंगे आपको बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स, बहुत सारी चीजें आपको दी गई हैं जिसको आपको बोलने की प्रैक्टिस करनी है। इससे पहले क्लास में मैंने आपको बहुत सारे वोकैब के वर्ड्स, पिक्चर्स, बहुत सारे एग्जाम्पल्स के तौर पे दी, सो दैट आप उनको चीज़ों को देखकर उनको पढ़े और ज़्यादा से ज़्यादा बोलने की प्रैक्टिस करें। तो इसमें हमारे बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं चैप्टर के में जो मैंने ऑलरेडी आपको पहले करा दिए हैं, like vowels, consonants, use of a and an, और आज का जो हमारा टॉपिक था use of this and that. आप देखेंगे उन सभी चीजों को जो हमने पहले कवर कर लिया है, इस चैप्टर में सबका इंटरलिंक है। आप समझ जाएँगे कि हाँ मैम ने ये चीज, अगर आपने वो पहली क्लास नहीं देखी है तो इसके बाद जरूर देख लीजिएगा और इसको शेयर करें ज्यादा से ज्यादा। I request to all the teachers, ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर करें ताकि बच्चे इसको सीखे, पढ़े और बीच-बीच में इसको बोलने की प्रैक्टिस करते रहें। तो हमारा क्लास टू में लेट्स स्पीक हमारा है चैप्टर वन। चैप्टर वन इसमें आप देखेंगे, मैं आपके, मैं आपको बोलकर दिखाऊंगी प्रोनाउंसिएशन के तौर पर, आपको सेम उसी तरीके से बोलना है। जैसे इसमें आपने देखा सबसे पहले जब मैंने यहाँ पर, मैं यहाँ पर आती हूँ या कोई भी टीचर आता है आपकी क्लास में, जब आपके टीचर आते हैं या जब आप स्कूल में आते हैं तो सभी लोग क्या बोलते हैं? गुड मॉर्निंग। क्या बोलते हैं? Good morning. Good morning Razia. सबसे पहले इसमें जॉन बोलता है गुड मॉर्निंग रजिया। रजिया ने बोला गुड मॉर्निंग जॉन। रिस्पॉन्स में हम एक दूसरे को नमस्ते करते हैं, सेम उसी तरीके से गुड मॉर्निंग जॉन। नेक्स्ट पे जॉन बोलता है what do you see in these pictures. आप इन सभी पिक्चर्स में क्या देख रहे हो? What do you see in these pictures. Razia ने बोला है आई सी, मैं देख रही हूँ कौन, मैं क्या क्या देखती हूँ? A man, a fan, a tall man. अब इसमें देखो बच्चों ए ही आया है क्योंकि सभी जितने हमारे वर्ड हैं सबका पहला अल्फाबेट है वो क्या है? कॉन्सोनेंट है। उसके साथ a hen, a pen, a fat hen. Same इसमें भी कहीं भी एन का यूज नहीं हुआ है, just because of the consonant.
फिर है हमारा आ बिन, बिन होता है dustbin, a tin, a small bin. इनको आपको इसी तरह प्रैक्टिस करना है। नेक्स्ट है हमारा क्या क्या पिक्चर्स इसमें देख रहा है, a boat, a cot, a red coat, एक लाल रंग का कोट। फिर नीचे पिक्चर में है a hut, a bus, a big bus. सबसे पहले जो हमारा मेन चैप्टर्स में बहुत सारे पिक्चर्स देकर इन्होंने बता दिया है कि कैसे हमें साउंड की प्रैक्टिस करनी है। नेक्स्ट इसमें आप इसमें देखेंगे ये भी इन्होंने पढ़ने के लिए वर्ड इसमें दिए हुए हैं। सपोज सबसे पहले हमें पढ़ना है, अब ये काइट पास में है, सेम ये रिवीजन भी है आपका प्रीवियस क्लास का, तो काइट पास में है, that's why they are using this is a kite. Second box दूर रखा हुआ है तो दैट इज अ बॉक्स। फिर कैट है, कैट हमारी पास में है तो क्या है, this is a cat. Next है हमारी चेयर, चेयर दूर हो गई है तो उसके लिए हमने क्या यूज किया है, that, that is a chair because all four objects are singular, चारों ही चीजें हमारी सिंगुलर में है। नेक्स्ट में देखेंगे ही और शी का यूज, इसके लिए दूसरी वीडियो बनाएँगे, लेकिन फिलहाल फॉर द टाइम बिंग हम समझेंगे ही यूज किया जाता है किसके लिए, मेल के लिए, she use किया जाता है फीमेल के लिए, लड़कियों के लिए she use करते हैं और लड़कों के लिए ही यूज करते हैं। He for boys and she for girls, या इसको बोल लेंगे मेल, जितने भी हमारे मेल होंगे उसके लिए। फिर नेक्स्ट है हमारा इधर, ओके, फिर हमारा मेल फीमेल के लिए हमारा होगा शी। तो नेक्स्ट इसमें हमारा आता है ये वाली एक्सरसाइज, इसमें है दिस दैट, ये आपको इसमें बताना है कि जो हमारी बॉल है वो दूर हो गई है, तो बॉल दूर है तो इसमें हमारा क्या आएगा बताइए। नेक्स्ट हमारा इसमें है बॉल, बॉल दूर है तो क्या आएगा, दैट, क्या आएगा, दैट। नेक्स्ट अब बताएँगे ये क्या है, डॉग, डॉग दूर है या पास है, कहाँ है डॉग, डॉग है हमारे पास में और पास से सिंगुलर है तो इसमें क्या आएगा, दिस। नेक्स्ट है टेबल, टेबल फिर कहाँ चली गई, टेबल है हमसे दूर, तो दूर के लिए क्या बताया था, सिंगल ऑब्जेक्ट है, सिंगुलर में है और फार है, तो ये होगा हमारा दैट।
नेक्स्ट है हमारा ट्री। ट्री कहाँ है? ट्री पास में है। Then again we are going to use this. Okay, अब यहाँ पर बॉय एंड गर्ल है, दोनों के नेम बता दिए हैं, Mohan and Rita. Mohan and Rita. तो मोहन क्या है? लड़का है। और अभी अभी मैंने आपको इसमें बताया था कि मोहन जो लड़का है, तो लड़कों के लिए हम क्या यूज करते हैं? He. And Rita is a girl, तो रीटा के लिए हम क्या यूज करेंगे? शी। तो ये हमारे इसकी एक्सरसाइज है, ज्यादा से ज्यादा इसको रीड करने की प्रैक्टिस करने, क्योंकि हमारा, हम इसको विद इन अ वीक हम इसको कवर कर सकते हैं, लेकिन इसमें जो प्रैक्टिस होगी वो होगी आपकी बोलने की। नेक्स्ट है हमारा, यस, यहाँ पर आपकी आंसर शीट है जो ऑलरेडी मैंने आपको करा दिया है। Now word and meaning, word और मीनिंग का बहुत महत्व है बच्चों। आप अपनी आपस की चीजें जितने भी आपके आसपास हैं, आपके रूम में जितने भी चीजें हैं, आप उन सबको इंग्लिश में क्या बोलते हैं ये आपको पता होना चाहिए। इससे आपकी वोकैब भी इंप्रूव होगी और साथ के साथ आपके चैप्टर में क्या लिखा हुआ है वो आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर होगा। एक जल्दी से ओवरव्यू कर देते हैं क्योंकि हमारा चैप्टर ही है let's speak, तो आपको मेरे साथ साथ बोलना है। मॉर्निंग सुबह, व्हाट क्या, सी देखना, सी मतलब देखना, लुक भी बोलते हैं लेकिन लुक उसको भी देखना होता है, सी भी देखना होता है। मैन आदमी, और वुमेन क्या होगी? औरत। फैन जो ऊपर होता है पंखा। Tall, that is tall, tall होता है लंबा। हेन मुर्गी, हेन अब गाँव में बहुत जगह पर लोग मुर्गी को पालते हैं, तो that is hen. Pen, the object you use to write anything, that is called pen. Fat मोटा। Boat, boat means now. Hut, hut means, hut का मतलब गलत लिखा है यहाँ पे देखना, हट का मतलब होता है झोपड़ी, हट का मतलब होता है झोपड़ी। अब इसको यहाँ पर करेक्ट करेंगे हम, झोपड़ी, राइट, आप इसको करेक्ट करेंगे। काइट, काइट मीन्स पतंग। बॉक्स, बॉक्स होता है हमारा डब्बा, किसी भी चीज को हम जिसमें सामान रखते हैं। कैट इज बिल्ली, चेयर कुर्सी, गर्ल लड़की, बॉय लड़का। तो ये हमारे जितने भी वर्ड मीनिंग्स है, क्लास में जितने टीचर्स बैठे हैं, बच्चे बैठे हैं, आपस में आप इन सभी को क्या करेंगे, स्पीक करने की प्रैक्टिस करेंगे। इसके साथ हमारा फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट हो जाता है।
नेक्स्ट चैप्टर हम करेंगे नेक्स्ट क्लास में, that is shapes and colours. पहले भी आपको मैम ने शेप्स एंड कलर कराए हैं, उसका एक क्विक रिवीजन हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। टिल then आप इसको रीड करिएगा और आप इसको समझिएगा और सभी इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा जिससे कि हम अपनी क्लासेस का फुल बेनिफिट उठा सके। Thank you so much.